नमस्कार, स्वागत है आप सबों का। कैसे हैं आप सब? तो फिर कुछ दिनों के बाद फिर से मैं वीडियो डाल रही हूँ और देखिए ये अरबी के पौधे कुछ ख़ास है, क्योंकि मैंने इनको पहली बार देखा और देखिए इसकी सब्ज़ी हम कितनी तरह से बनाते हैं अरबी के पत्तों की। कभी ऐसे बना लेते हैं, कभी तरी की तरह बना लेते हैं, कभी इनको ऐसे हम बेसन वगैरह डाल करके फ्राई करके, भाप में पका करके फ्राई करके स्नैक्स की तरह भी खाते हैं, बहुत टेस्टी होती है। पर ये जो अरबी के पत्ते हैं ये सिर्फ हमें इस तरह की जैसे साग होती है ना वैसे ही बनाते हैं। तो देखिए मेरी देवरानी जो है इसकी तोरन बना रही हैं और ये गलती नहीं, बाकी अरबी के पत्तों की तरह ये गलती नहीं है, क्योंकि इसके डंठल और पत्तों को ही यूज़ करते हैं, इसमें अरबी लगते नहीं हैं, ज़मीन के नीचे इसमें अरबी होते नहीं हैं। तो बहुत ही टेस्टी थी। और ये देखिए इन मिर्चों को आपने देखा होगा ना पहले कई बार, यहाँ पर तो हमारे आइलैंड में बहुत ही मिलती है और नॉर्मल सी बात है, पर मैंने जब गमले में लगाई थी ना और जब मैंने अपने पौधों में जब ये फल आए देखे तो मैं बहुत ही खुश हो गई। तो मैंने बस इसीलिए आप लोगों के साथ अपनी खुशी को शेयर किया है। तो देखिए जब इस पौधे में लगे छोटे छोटे बहुत ही सुंदर लगते हैं, क्योंकि इनकी कलर जो है ना पर्पल कलर बहुत ही प्यारे लगते हैं। और इन दिनों मैंने एक सामान मंगाया है, एयर फ्रायर है फिलिप्स का H T nine two five two. तो चलिए उसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो मैंने इसकी पैकिंग देखिए, अमेज़ोन से आया है, बहुत ही बढ़िया पैकिंग, बहुत ही बढ़िया इसकी पैकिंग थी। तो देखिए अब ये अपने असली कवर में आया है, बाकी दो अलग से दो डिब्बों में दो बॉक्स में भरी हुई थी। तो देखिए इसमें वैसे कुछ रेसिपी बुक वगैरह कुछ तो नहीं थी, बस ये एक ही पेपर था जिसमें बताया गया, कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए थे, बस इतनी ही थी इसमें। अगर रेसिपी बुक भी होता तो बहुत अच्छी बात थी। तो वैसे यूट्यूब में बहुत सारे रिव्यू वगैरह मैंने देखे हैं, तो उस हिसाब से मैंने इसको आ, सीख लिया। वैसे ये बहुत ही इजी है, बहुत ही अच्छी तरह से काम करती है। पर हाँ एक हज़ार चार सौ वोल्ट का है तो करंट तो जो थोड़ी सी लगती है, पर जो इसका जो रिज़ल्ट है, जो इसमें जो हम काम करते हैं ना, बहुत ही बढ़िया आता है। और दिखने में भी इसकी खूबसूरती के तो मैं क्या बताऊँ आपको। तो देखिए जो सिंबल दिए गए हैं ना वो बॉक्स में ही बताए गए हैं। तो मैंने बस थोड़े से मैंने सोचा कि मैं फ़िश कटलेट को बनाकर देखती हूँ। और हमेशा की तरह इस बार भी मैं आगे की जो वीडियो थी, जो प्रिपरेशन था उसका स्टार्ट वगैरह करना, वो तो मैं भूल ही गई शूट करना, बस मैंने उसमें डाल दिए थे। तो देखिए मैंने कुछ फ़िश कटलेट्स को डाले हैं। तो जो टाइमर मैंने दिया था ना वन एटी डिग्री पे लगभग मैंने तीस मिनट का टाइम दिया था, उतने में एकदम से तैयार हो गए। तो मैंने देखा थोड़ा सा कलर और भी आए, सुनहरा हो तो देखने में बहुत ही अच्छी लगेगी और थोड़ी और टेस्टी होगी। तो मैंने बस कुछ टाइम के लिए और इसको रख दिया था।
तो देखिए, बहुत ही प्यारा सा कलर आया और मैंने सच मानिए, मैंने कुछ ही बूंद, दो या तीन बूंद ऑयल को इसके ऊपर जैसे ऐसे थोड़े थोड़े से मैंने ऐसे ही डाले थे। बहुत ही अच्छी टेस्टी थी। फिर ये पहले की वीडियो है, दो दिन पहले की, ये आज की है। तो आज सुबह हमारे यहाँ मछली आई थी, हमारे आइलैंड में इसको कोकारी बोलते हैं, पर पता नहीं बाकी जगह पर इसका क्या नाम है। तो मैंने उसको अच्छी तरह से मैरिनेट किया और थोड़े से हल्के से मैंने उस पर ऑयल को जो है रब कर दिया। वैसे फ़िश फ्राई की रेसिपी मैं पहले भी कई बार डाल चुकी हूँ और मैंने इसको एयर फ्रायर में डाल दिया ऐसे ही। देखिए, और मैंने अब इसको दोबारा से इसमें डाल दिया है। अब देखिए मैंने इसको 160 डिग्री पे 30 मिनट का टाइम दिया है, क्योंकि मुझको कोई आइडिया नहीं है कि मैं इसको कितनी देर बेक मतलब इसको एयर फ्राई करो। तो अब मैं सीख रही हूँ। तो वैसे मैंने 23 मिनट का टाइम दिया था और 160 डिग्री पे मैंने इसको छोड़ दिया था। तो देखिए इतने 23 मिनट में बहुत ही बढ़िया तरह से, जैसे हम ऑयल में फ्राई करके निकालते हैं ना, उसी तरह से। और सच्ची पहली बात तो ये है ना कि इसकी जो टेस्ट होती है वो ऐसी होती है जैसे हम ऑयल में फ्राई करते हैं बिना ऑयल के। और देखिए किसी भी तरह की कोई गंदगी फैली भी नहीं है ना, ये देखिए यहाँ पर भी देख लीजिए, क्योंकि नॉन स्टिक आता है। तो वैसे इसके अंदर डालने के लिए लाइनर वगैरह आते हैं, मैंने ऑर्डर किए हैं, शायद कल परसों तक आ भी जाएँगे। तो देखिए हमारी फ़िश फ्राई बहुत ही टेस्टी है, बहुत अच्छी है। तो आप सबों का दिल से शुक्रिया, धन्यवाद। फिर।